गुद मॉर्निंग दोस्तों मैं एक बार फिर आजिरों एक नए टॉपिक के साथ आपके अपने यूटूब चैनल सिविल कर सक्षन जो आज मैं आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ कि अपने किसी भी घर के लिए स्टेयर केश बना रहे हो तो उसमेंwać कितने नंबर स्प्समें और राइजर केaks सकते हो इसमें होती है और प्राक्तिकल सिविल कर सकते हो जैसे कि आप च healthy लिए सेकme क्रेश सकते हूं आपके यह सेकंड फ्लायट है जो की स्लैब से विख इस प्रच यह टेजिडि एम एक यह आपका यह पारड पाइफ में चेक कर सकते हैं आपका링 अपकर यह यह लेंडिंग आ है तो आपक chunky यह सबसे पहले कि आप इसमें नंबर ine féry काव सकते हैं तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि जो आपका slab का top है इस slab के top से जो आपका उपर वाला slab का top है कि आपने क्या करना है जो slab का top है आपका हो उसकी हाइट ले ले लिए आपनी कितनी है हाइट लेने के बाद जो आपने डिसाइड किया कि आपको राइजर की हाइट कितनी रखनी है उससे क्या करना है अपने डिवाइड कर दें तो कैसे आजाएगा आपका स्लैब ट्रेड आने वाला है तो दोस्तों मैं आपको यहां पर दिखा देता हूं जैसे कि हमारे पास एक साइट में स्टेर केस बना हुआ है तो इसकी मैं आपको एक जांपल की तोर पर कल्कुलेशन करके बता देता हूं क्योंकि जो हमारी हाइट आई यह स्लैब के टॉप से जो आईे आई यह मैं आपको इसकी राइजर की हाइट दिखा देता हूं हमारी जो राइजर है वह स्ट इंची है कि तो आपको इसको दिखा देता हूं आप चेक कर सकते हैं यह मारी सथ इंच की राइजर है तो 126 को ten से डिवाइड करोंगे तो यह आपकी आ जाए 18 numbers risers आ जाएंगे अगर मैं आपको practical दिखा हूँ तो आप क्या कर सकते हो जैसे एक riser आपका यह आगे एक अगर first flight की मैं बता रहा हूँ आपको 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 यह आपका 8 और यह आपकी यह 9 आगे जो की landing के साथ आ गया पर हम बात करें सेम आपका second flight में भी आपका सेम आ जाएगा इसमें तो आप easily calculate कर सकते हो इसमें कि आप कैसे निकाल सकते हो तो दोस्तों मैं आपको इसके calculation पे लेके चलता हूँ कि आप easily आपको मैं theory part भी बता देता हूँ कि आप easily कैसे निकाल सकते हो numbers of riser और numbers of thread कैसे निकाल सकते हो अगर आपको single flat TV निकालना हो वह भी निकाल सकते हो अगर second flat TV निकालना हो अब वह easily निकाल सकते हो तो चलिए start करते हैं अगर हम इसकी calculation की बात करें तो सबसे पहले आप चेक कर सकते हमारे पे हमारे पास एक staircase का plan है जो कि आप चेक कर सकते हैं जो इसका internal size है जो हमारा 10 foot 4 inch है और जो bit of stair हमारी 5 foot की है और जो landing की बीड़ते हैं यह भी 5 foot है तोटल देख सकते हैं जो आपका यहां से लेके यहां तक जो आपका है जो staircase की हाईट है हुए 7 foot 4 inch जो आपकी बीड़त है floor ground floor के top से जो आपका first floor का जो top का slab है इसकी जो height हमारे पास 10 foot 6 inch है तो अगर हम बात करें तो आपकी जो इसकी mid landing से यहां से लेके अगर बात करें जो आपकी landing का जो top है यहां से लेके जो आपकी ground floor की जो slab है उसके top से 5 foot 3 inch ही हो गया और 7 foot 4 inch आपका यहां गया 7 foot 4 inch यह चीज अब बीड़त आप श्टे आपकी 5 foot है राइजर मैंने 7 inch का है और tread 11 inch का तो एक जैसे 1,2,3,4,5,6,7,8 तो कितनी होगी आपकी 8 ट्रेड होगे ना तो 8 into 11 कुरोगे तो आप कितनी आ जाएगी अठासी आने की 7 foot 4 inch आ जाएगी तो यह 7 foot 4 inch आपकी यह आ गई है तो अगर हम बात करें इसकी calculation किया तो आप उसका calculation कैसे निकाल सकते तो सबसे पहले हमने निकालना कि है numbers of riser numbers of riser कितनी आ जाएगे आपके तो कैसे निकाल होगे आपका floor to floor height ground floor से जो आपका first floor का slab का top है उसका floor to floor height divided by height of one riser height of one riser कितनी आपकी 7 inch तो वह जाएगे तो floor to floor height आपके 10 foot change divided by कितनी 7 inch तो कितनी आ जाएगे आपकी 10 या जाएगे आपकी 10 foot change को हमने क्या इंच या आगी आपकी इसको मैंने इंच में change कर दे तो 126 inch divided by 7 यह आपकी आगी 18 numbers यह आपके 18 numbers आगी उसके बाद बात करें riser in one flight तो जैसे दो flight आपकी एक यह flight है और second number कि यह है तो riser in one flight तो कितनी हो जाएगी 18 divided by 2 तो आगे आपकी 9 riser आगे तो आप चेक कर सकते हो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और एक 9 जो आपका mid landing के top से आ जाते है अब बात करें second flight के तो उसमें चेक कर सकते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 जो कि आपकी यह first floor की slab के साथ attach हो गी है अब बात करें इसकी number of tread कैसे निकाल सकते हैं number of tread कैसे निकाले कि number of risers minus 1 तो riser कितनी आगे थे आपकी flight में एक flight में 9 तो 9 minus 1 तो मतलब कि 8 number आगे आपकी त्रेड एक, दो, तीन, चार, पांक, चे, साप, आठ आठ आप इसका दूसरा तरीका भी निकाल सकते हो कि कैसे निकाल सकते हो जैसे कि आपको इसकी width पता है यहां स यहां तक कितनी थे हमारी यह साथ फूट चार इंच इसको कह सकते हो आप 88 इंच आ गया 88 इंच divided कितनी थे आपकी ट्रेड का साइज क्या था 11 इंच divided वाई ग्यारा इंच तो कितनी आ जाएगी आपकी यह 8 numbers जाएगी आठ नमबर आपकी क्या जाएगी त्रेड आजएगी तो ही आपकी 8 number है एक दो तीन चार पांक चेस साथ आठ तो दोस्तों आप ऐसे एजली कलकुलेट कर सकते हो किसी भी अगर आप घर पर स्टेर केस बना रहे हो किसी construction site पर करें तो एजली आप कलकुलेट कर सकते हो तो दोस्तों आज इस वीडियो में इतना ही अगली बार मैं फिर हाजीर हूंगा एक नए टॉपिक के साथ जब तक के लिए धन्यवाद जय हिंद।